हेलो स्टूडेंट्स, चलिए आज की वीडियो में हम बहुत फन करने वाले हैं, बहुत ज़्यादा एंजॉय करने वाले हैं, क्योंकि आज हम Story Writing डिस्कस करेंगे। और लीजिए, कितनी अजीब सी बात है, स्टोरीज को भी हम डिस्कस करेंगे। देखिए, स्टोरी जब भी हमें दादी नानी कहानियां सुनाती थी, या लकीली आपको आज भी आपकी दादी नानी कहानियां सुनाती हैं, तो आप बहुत भाग्यशाली हैं। बहुत मजा आता है कहानियां सुनने में। फिर जब ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में, आपके क्वेश्चन पेपर में आता है, फिर हमें डर क्यों लगता है? उस टाइम, उस समय हम फन क्यों नहीं कर पाते, हम एंजॉय क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि ये कहानी है, कहानी को कहानी की तरह ही आप पढ़िए, समझिए, तो आपको ये क्वेश्चन का आंसर देने में कोई डिफिकल्टी महसूस नहीं होगी। आपको एंजॉय करना है। जब आप Story Writing के बारे में बात करते हैं कि Story Writing की खास बात क्या है, एक तो सबसे बड़ी बात होती है टाइटल, शीर्षक। कहानी का जो टाइटल है वो जस्टिफाइड होना चाहिए। कई बार आपके क्वेश्चन पेपर में आता है justify the title of the story. कहानी के टाइटल को, शीर्षक को जस्टिफाई कीजिए। टाइटल ऐसा होना चाहिए, स्टोरी का जो टाइटल है वो ऐसा होना चाहिए कि एक तो शॉर्ट टाइटल हो और वो बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव हो, बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव हो। और आपको ये बात और बतला दें कि जब हम अपना टॉपिक नोट मेकिंग वाला जो डिस्कस करेंगे, वहां पर हम डिटेल में आपको बताएंगे टाइटल गिविंग के बारे में, टाइटल देने के बारे में, शीर्षक देने के बारे में। अभी ज्यादा टाइम नहीं लेते हैं कि एक स्टोरी के एक टॉपिक के एक से ज्यादा टाइटल्स हो सकते हैं, शीर्षक हो सकते हैं और वो सही होते हैं, सभी सही हो सकते हैं अगर वो रेलिवेंट हैं तो। कुछ बातों का हमें ध्यान रखना होता है। तो स्टोरी का टाइटल ऐसा होना चाहिए जो अपने आप में थोड़े से कम से कम शब्दों में पूरी स्टोरी को, पूरी कहानी को बयां कर दे, पूरी की पूरी कहानी को समझा दे कि इस कहानी में आगे क्या होने वाला है।
अब स्टोरी में आपको क्या ध्यान रखना है? सबसे पहली बात, क्योंकि ये कहानी है, बीती हुई घटना को, बीती हुई बात को आप बता रहे हैं। जो बीत गया उसको हम भूत कहते हैं, भूतकाल, पास्ट टेंस। तो स्टोरी हमेशा आप पास्ट टेंस में लिखते हैं। एक बात ये आप ध्यान रखेंगे, स्टोरी हमेशा पास्ट टेंस में लिखते हैं। दूसरी बात आती है कि जब भी आप स्टोरी लिखते हैं तो एक सीक्वेंस, एक सीरीज ऑफ थॉट्स आपको फॉलो करनी होती है। कोई भी कहानी है, कोई भी जो अगर आप मूवी देखते हैं, पिक्चर देखते हैं, उसमें क्या होती है, एक स्टोरी होती है और स्टोरी में एक सीक्वेंस होती है। फिर कोई फिल्म हिट क्यों हो जाती है, कोई फिल्म पिट क्यों जाती है, यही कारण होता है जिस स्टोरी में सीक्वेंस लगातार बनी रहती है उस स्टोरी में जो देखने वाले दर्शक हैं, जो ऑडियंस हैं, उनका, दर्शकों का जो रुचि है, कहानी को सुनने वाली जो ऑडियंस हैं और वहां पर जो लोग मूवी को देख रहे हैं, स्पेक्टेटर्स हैं, जो दर्शक हैं, उनका इंटरेस्ट जब तक बना रहता है तब तक वो उस मूवी को देखते हैं। इंटरेस्ट कब तक बना रहता है? जब तक स्टोरी में, उस मूवी की स्टोरी में, उस पिक्चर की स्टोरी में सीक्वेंस है, एक के बाद एक घटना लगातार चलती जाती है। और अगर स्टोरी में सीक्वेंस जहां पर भी ब्रेक हो जाती है तो जो दर्शक हैं उनका इंटरेस्ट भी खत्म हो जाता है। तो सीक्वेंस आपको मेंटेन करके स्टोरी में रखनी होती है, वन बाय वन आपको एक एक बात करके बतलानी होती है। स्टोरी के अंदर भी जैसे आप स्टार्टिंग करते हैं, ज्यादातर आप कहानियों की क्या स्टार्टिंग करते हैं, कुछ आपके पास ऐसी लाइंस जरूर होनी चाहिए कि कोई भी स्टोरी आए और आप वो लाइंस तो फिट कर पाए। Story writing is an art, ये कला है। लेकिन आप कहेंगे कि हमारे अंदर तो ये कला नहीं है, जिसमें ये कला नहीं है इसका मतलब क्या वो इस क्वेश्चन को सॉल्व ही नहीं करेंगे? करेंगे। कैसे करेंगे? कुछ एक टेक्निक्स हैं, वो टेक्निक्स हमें देखिए, कुछ एक तो गॉड गिफ्टेड आर्टिस्ट होते हैं और कुछ एक ऐसे आर्टिस्ट होते हैं जो अपनी स्किल्स को थ्रू प्रॉपर ट्रेनिंग डेवलप करते हैं, उन्नत बनाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको कहानी लिखनी आनी चाहिए और आप जो भी रीडर्स हैं, आपके रीडर कौन होने वाले हैं, आपके एग्जामिनर, उनको लगना चाहिए कि आप कोई क्रैमिंग ना करें, कोई रटने की जरूरत नहीं है, आपके माइंड पे, आपके ब्रेन पे कोई प्रेशर किसी भी प्रकार का ना बने और आप अच्छे तरीके से स्टोरी भी आप लिख पाएं, इस क्वेश्चन को आप अच्छे तरीके से सॉल्व कर पाएं। हमारी इस वीडियो का यही मेन पर्पज, यही मेन गोल रहेगा। एक बड़ी चैलेंजिंग सी टास्क लगती है बच्चों को Story Writing, तो आपको सिखाते हैं। देखिए, ये टाइटल हो गया। सबसे पहली बात है स्टोरी का आप टाइटल लिखेंगे, शीर्षक लिखेंगे। अब आपके एग्जाम में, आपके क्वेश्चन पेपर में Story Writing आती कैसे है? ज्यादातर क्वेश्चन पेपर्स में Story Writing के लिए आपको हिंट्स दिए जाते हैं, संकेत दिए जाते हैं कि अगर आप भूलते भी हैं तो आप उन हिंट्स को यूज करके अपनी स्टोरी को लिख सकते हैं। ये हिंट्स भी आपके सीक्वेंस में ही मिलते हैं, एक के बाद एक जो हिंट हैं, संकेत हैं, उनको आप यूज करें और कहानी को आप लिखते चले जाएं। इन हिंट्स को यूज करना भी जरूरी होता है, इनकी सीक्वेंस को मेंटेन करना भी जरूरी होता है। और कहानी जब आपने खत्म कर दी, एंड हो गया स्टोरी का, तो आप लास्ट में मोरल ऑफ द स्टोरी, इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है, ये आपको बतलाना होता है। कोई भी कहानी होती है उसका इंट्रोडक्शन होता है, बीच में एक प्रॉब्लम होती है और फिर उसका सॉल्यूशन बतलाया जाता है, हैप्पी एंडिंग। कोई भी मूवी है, कोई भी स्टोरी है, आप ले लीजिए, मूवीज में भी स्टोरीज होती हैं और आप मूवीज को अच्छे तरीके से देखकर याद कर पाते हैं। क्यों याद कर पाते हैं? क्योंकि आपका इंटरेस्ट होता है। तो आप ऐसे ही इंटरेस्ट से ये जो Story Writing है इसको समझने की कोशिश कीजिए। इंट्रोडक्शन, प्रॉब्लम और लास्ट में प्रॉब्लम का सॉल्यूशन, और बिल्कुल लास्ट में अलग से आपको लिखना होता है मोरल ऑफ द स्टोरी, कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है। तो ये हमें मॉरल मैसेज भी देती हैं स्टोरीज, हमें एक मौलिक, जिसको हम कहें कि अच्छा एक समाज के लिए संदेश प्रदान करती हैं कहानियां। अब देखिए, हमने ये स्टोरी ली है द थर्स्टी क्रो, प्यासा कौवा।
प्यासा कौवा। एक पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करते हैं, बिल्कुल इजी है। कितनी इजी है, हमने नर्सरी क्लासेस के बच्चों को याद करते हुए सुना, बड़ा अच्छा लगा। और वो थर्स्टी क्रो को कैसे याद कर रहे थे, हिंदी में प्यासा कौवा की जो कहानी है उसको याद कर रहे थे। काफी क्रिएटिव मुझे वो लगी, आपके साथ शेयर करना चाहेंगे। वो कहानी है एक पोएम की फॉर्म में। एक प्यासा कौवा था, एक प्यासा कौवा था, घड़े में पानी थोड़ा था, कौवा लाया कंकड़, घड़े में डाले कंकड़, पानी आ गया ऊंचा, पानी आ गया ऊंचा, आप कह सकते हैं पानी आ गया ऊपर, कौवे ने पिया पानी, खत्म हुई कहानी। इतनी सिंपल, सच्ची बात है, इतनी सिंपल ये स्टोरी है। और हम कंफ्यूज हो जाते हैं, खुद को उलझा लेते हैं, पता नहीं किस किस तरीके के सेंटेंसेस और आइडियाज में उलझ कर रह जाते हैं। कुछ नहीं करना, इतनी सिंपल सी आपको स्टोरी दी गई है। अब ये हिंट्स दिए गए हैं, a crow thirsty comma flies about in search of water comma jug in garden comma very little water comma cannot reach comma plants comma plants comma puts some pebbles into it comma water rises comma brings comma flies away full stop. उसके बाद में हमने देखिए मॉरल, मॉरल भी लिखना होता है, मॉरल ऑफ द स्टोरी। अब आप एक चीज का ध्यान रखना कि ये जरूरी नहीं है कि आपके पेपर में, आपके एग्जाम में द थर्स्टी क्रो टाइटल से ही ये स्टोरी आए, ये भी टाइटल्स हो सकते हैं। ये मोरल ऑफ द स्टोरी जो है, इनके भी कई बार एग्जामिनर स्टूडेंट्स को कंफ्यूज करने के लिए ये टाइटल भी दे सकते हैं। जैसे ये कहानी है द थर्स्टी क्रो, इसके मोरल ऑफ द स्टोरी रहते हैं where there is a will there is a way, जहां चाह वहां राह। दूसरा होता है necessity is the mother of invention, आवश्यकता आविष्कार की जननी होती है। और यहां पर थोड़ा सा आपको हंसाने के लिए, थोड़ा सा आपका इंटरेस्ट और क्रिएट हो, एक पर्सनल एक्सपीरियंस और आपके साथ शेयर करना चाहेंगे, क्योंकि कहानी है, कहानी है तो कहानी में और ज्यादा कहानियां बतलाने में मजा आता है, आप भी इंजॉय कीजिए। देखिए, अगर आप मोरल ऑफ द स्टोरी अगर ढंग से लर्न करके नहीं रखते और सपोज द थर्स्टी क्रो की जगह ये टाइटल से आपके क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन आ गया, where there is a will there is a way. आपने पूरी स्टोरी लर्न कर रखी है और आप पूरी स्टोरी लिखने में सक्षम हैं, आप लिख सकते हैं, लेकिन फिर भी आप नहीं लिख के आते, ऐसा भी हो सकता है क्योंकि आपने moral of the story learn नहीं किया। तो ये भी आप अच्छे तरीके से, necessity is the mother of invention ये टाइटल आए, where is where there is a will there is a way ये टाइटल आए, द थर्स्टी क्रो ये आए, तो आपको यही स्टोरी लिखनी है। ऐसा ना हो कि कई बार हमारे क्वेश्चन पेपर्स में पहले ज्यादा यूज होता था ऐसे हैंड का एक सिंबल जो है वो संकेत यूज किया जाता था, क्वेश्चन के आगे इस तरीके से हाथ बना होता था और उस हाथ बने होने का ये मतलब होता था कि ये कंपलसरी हैं, ये क्वेश्चंस आपको जरूर करने चाहिए, वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चंस हैं, आपको जरूर करने चाहिए। एक पेपर में एक बच्चे ने, उसको सारा, लगभग सारा पेपर आता था, लेकिन जब एग्जाम का टाइम जो है ओवर हो जाता है, वो बच्चा एग्जामिनेशन हॉल से बाहर जाता है, उसके पेरेंट्स पूछ-, पूछते हैं कि बेटा पेपर कैसा हुआ, तो वो कहता है कि टाइम कम मिला। वो पूछते हैं टाइम कम क्यों मिला, बच्चा बतलाता है कि पेपर में हाथ बहुत ज्यादा आए हुए थे और मेरा तो पूरा टाइम वो हाथ बनाने में ही चला गया। पेपर, पेरेंट्स पूछते हैं क्या पेपर नहीं आता था, बच्चा कहता है पेपर तो सारा आता है, सारा आता था मुझे, लेकिन वो हाथ बनाने में ही सारा टाइम चला गया। तो इसका मतलब क्या हुआ, पेपर आते आते रह गया। तो आपके साथ भी ऐसी घटना हो सकती है, इसलिए आपको मोरल ऑफ द स्टोरी बार-बार मैं बतलाना चाहूंगा, मोरल ऑफ द स्टोरी आपको जरूर लर्न करके रखना चाहिए। स्टोरी है, देखिए इन हिंट्स को हम यूज करते हुए कोई भी स्टोरी आप ऐसे ही स्टार्ट कर सकते हैं। Once there was a crow, once there was a farmer, once there was a student. आप इस तरीके से एक बार की बात है, कहानी ऐसे ही स्टार्ट होती है। तो एक तो लाइन आपकी ये कंफर्म हो गई कि और कुछ लिखें ना लिखें, वंस देयर वाज। अब फार्मर के बारे में once there was a farmer, crow के बारे में once there was a crow, once there was a crow he was very thirsty. देखिए अ क्रो थर्स्टी, ये हिंट्स हमने यूज कर लिए। एक बार एक कौवा था, वो बहुत प्यासा था। Full stop. He flew about in search of water, flies about in search of water. He flew about in search of water, ये प्रेजेंट टेंस में दिए गए हैं हिंट्स। और यहां पर आपको, क्योंकि स्टोरी है, पास्ट टेंस आपको यूज करना है, स्टोरी आपको पास्ट टेंस में लिखनी है। He flew about in search of water, वो पानी की तलाश में उड़ा। But he couldn't get water anywhere, लेकिन उसे कहीं भी पानी नहीं मिला। At last he reached a garden, आखिर में वो एक बगीचे में पहुंचता है।
There he saw a jug of water. वहां पर उसे पानी का एक जग, पानी का एक बर्तन दिखाई देता है। But there was very little water in the jug. लेकिन पानी, जो जग में पानी था वो बहुत थोड़ा था। आप पिक्चर वर्ड भी यूज कर सकते हैं। घड़ा, घड़े में पानी थोड़ा था, जग में पानी थोड़ा था। His beak couldn't reach it. कौवे की जो चोंच है वो पानी तक नहीं पहुंच सकती थी। So he was not able to drink water. पानी पीने आया था, पानी तक चोंच पहुंची ही नहीं, वो पानी पीने में समर्थ नहीं था। The crow thought of a plan. The crow thought of a plan. कौवे ने एक योजना सोची। कौवे ने एक योजना सोची, उसे नेसेसिटी हुई, जरूरत महसूस हुई और फिर उसने एक इन्वेंशन की, खोज की। क्या किया? He saw some pebbles near the jug. उसने जग के आसपास कुछ pebbles, कुछ पत्थर पड़े हुए देखे। He picked up the pebbles and dropped them into the jug one by one. उसने पत्थर उठाए और एक-एक करके जग में डाल दिए। The water rose up. Water level rose up. पानी का स्तर ऊपर उठ गया, पानी घड़े में ऊपर आ गया, पानी जग में ऊपर आ गया। Now the crow's beak could reach it. अब कौवे की चोंच पानी तक पहुंच सकती थी। The crow drank the water and flew away. कौवे ने पानी पिया और उड़ गया। हमारी कहानी का जो दूसरा क्या शिक्षा मिली हमें? Where there is a will there is a way. जहां चाह वहां राह। कौवे ने कोशिश की, पानी तक नहीं पहुंच पा रहा था, पत्थर डालकर पानी के स्तर को, पानी के लेवल को, वाटर लेवल को ऊपर उठा लिया, पानी पीकर उड़ गया। दोनों के दोनों मॉरल ऑफ द स्टोरी हैं, इनको आपने लर्न करना है। Where there is a will there is a way, necessity is the mother of invention. चलिए स्टूडेंट्स, एक और कहानी आपको सुनाते हैं। बोर तो नहीं हो रहे होंगे आप, ऐसी हम उम्मीद करते हैं। आपका सिलेबस भी है और उसमें हम आपको कहानियां सुना रहे हैं, आपके पेपर में आने वाली हैं। अभी यहां पर हम आपको कहानी सुना रहे हैं, कहानी लिखने का तरीका, मेथड आपको बतला रहे हैं। आप केवल ध्यान से सुनते रहिए, अपने इंटरेस्ट को बना कर रखिए। नेक्स्ट जो हमारी स्टोरी है, Union is strength. Union is strength, एकता में बल है।
इस कहानी की आउटलाइन है, जो इस कहानी के, इस स्टोरी के हिंट्स हैं वो हैं। एन ओल्ड फार्मर, ये एक किसान की कहानी है। फोर सन्स, चार बेटे, ऑलवेज क्वर्लिंग, क्वर्लिंग मीन्स लड़ना, क्वर्ल्ड मीन्स लड़ा या लड़े। Bundle of sticks, bundle, sticks छड़ी और बंडल गट्ठा, छड़ियों का या लकड़ियों का गट्ठा। Bundle of sticks बार बार आएगा, bundle of sticks छड़ियों का या लकड़ियों का गट्ठा। Unable to break, break means तोड़ना, अनेबल समर्थ ना होना, तोड़ने में समर्थ ना होना। अनटाइज द बंडल, टाई बांधना, अनटाई खोलना। अनटाइज द बंडल, बंडल को खोलता है। Sticks broken one by one, जो sticks हैं वो एक एक करके छड़ियां हैं वो टूट जाती हैं। फिर मॉरल ऑफ द स्टोरी, कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? Union is strength, एकता में बल है। कैसे बल है आपको बतलाते हैं। इन्हीं हिंट्स को आप यूज करेंगे। कहानी के स्टार्टिंग वही first line, once there was a farmer, एक बार एक किसान था। ही हैड फोर सन्स, उसके चार बेटे थे। They were always quarrelling with each other, वो हमेशा आपस में चारों बेटे लड़ते रहते थे। द फार्मर बिकेम सैड, किसान उदास हो गया। वन डे, एक दिन, ही फेल सीरियसली इल, वो बहुत गंभीर रूप से बीमार हो गया। He called all his four sons and advised them to live in unity. चारों बेटों को बुलाया, समझाया कि एकता के साथ इकट्ठे रहा करो। बच्चे नहीं मानते थे, नहीं समझते थे, तो he thought of a plan to change the ways of his sons. अपने बेटों का रवैया, अपने बेटों का बर्ताव, व्यवहार चेंज करने के लिए उसने एक योजना बनाई। He gave them a bundle of sticks and asked them one after the other to break it. एक लकड़ियों का गट्ठा अपने बेटों को दिया और कहा एक एक करके कोशिश करो और इस लकड़ियों के गट्ठे को तोड़ो। All of them tried hard to break the bundle of sticks. लकड़ियों के गट्ठे को चारों भाइयों ने एक एक करके तोड़ने की कोशिश की, but no one could succeed, लेकिन किसी को भी सफलता नहीं मिली। Then the farmer told them to unite, sorry, then the farmer told them to untie the bundle. फिर किसान ने कहा इस बंडल को अनटाई कर दो।
इस बंडल को, इस गट्ठे को खोल दो। खोलने से क्या होगा? सारी की सारी जो छड़ियां हैं, लकड़ियां हैं, अलग-अलग हो जाएंगी। नाउ ईच सन कुड, फिर, फिर कहा, now he asked them to break the sticks. Now अब किसान ने कहा कि अब एक एक करके जो छड़ियां हैं अलग-अलग हो चुकी हैं, इनको तोड़ो। Now each son could break the sticks very easily. अब हर एक बेटा एक एक करके छड़ी को तोड़ने में समर्थ था, बड़े आसानी से छड़ियों को अलग-अलग करके हर एक बेटे ने तोड़ दिया। He told them, he means the farmer, the farmer आप लिख सकते हैं, the farmer told them to remain united like the bundle. देखिए स्टूडेंट्स, ये वर्ड्स हैं, स्पेलिंग्स हैं, ध्यान से करेंगे। ये यूनाइटेड है, U N I T E D, united means इकट्ठा रहना, एकता के साथ रहना। ये अनटाई वर्ड है, U N T I E, untie, खोलना, ध्यान से करना। द फार्मर ही लिखा हुआ है जहां पर, the farmer told them to remain united like the bundle. किसान ने बेटों को समझाया कि जैसे बंडल जो गट्ठा था उसमें जो छड़ियां थी, sticks थी, वो जैसे इकट्ठी थी ऐसे ही इकट्ठे रहा करो। क्यों? कारण बताया, रीजन दिया है। इफ दे रिमेन यूनाइटेड, अगर आप सभी इकट्ठे रहते हैं, no one can harm them, आपको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा सकता। And if they live alone, और यू कैन से सेपरेटली, अगर आप अलोन रहते हैं, अकेले रहते हैं, सेपरेटली रहते हैं, अलग-अलग होकर रहते हैं, लाइक द sticks, जैसे छड़ियां गट्ठे से निकलकर अलग-अलग हो गई थी, ऐसे आप अलोन रहते हैं, आप सेपरेटली रहते हैं, अलग से रहते हैं, सेपरेट रहते हैं, तो they will be destroyed, they will be ruined, तो आपका विनाश हो सकता है, आपको कोई भी डिस्ट्रॉय कर सकता है, आपको कोई भी हार्म कर सकता है। The sons learned a lesson, बेटों ने एक पाठ पढ़ा, बेटों को एक शिक्षा मिली। दे नेवर क्वर्ल्ड अगेन, वो दोबारा कभी नहीं झगड़े। They began to live together in unity with peace, वो सभी शांति के साथ, एकता के साथ रहने लगे। अब इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिली है? What is the moral of the story? Union is strength, एकता में बल है। स्टूडेंट्स, काफी इंटरेस्टिंग स्टोरीज थी, आपको मजा आया होगा। स्टोरीज से रिलेटेड और भी वीडियोस हम आपके सामने लेकर आने वाले हैं। आप पूरे इंटरेस्ट के साथ में इन वीडियोस को देखते रहिए। अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ आपसे फिर होगी मुलाकात। Thank you.